तो भैया नकेल कसने लगी है कोचिंग संचालकों पर भी, और उसी को लेकर जो है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम ने आज एक जो है मामला जारी किया। पहली बात तो ये आप देखें कि केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण सीसीपीए ने भ्रामक विज्ञापन के लिए 31 कोचिंग संस्थानों को नोटिस जारी किया, नौ कोचिंग संस्थानों पर जुर्माना लगा दिया और ऐसा पाया गया कि कुछ संस्थान सफल उम्मीदवारों से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी जानबूझकर चुराकर उपभोक्ताओं को भ्रमित कर रहे हैं। तो हम देख रहे हैं एमपीपीएससी के रिजल्ट के पर्सपेक्टिव में भी ये चीज हुई। देश में आजकल एक ट्रेंड सा चला गया है कि भैया एक जो टॉपर, एक सेलेक्टेड कैंडिडेट, ठीक है आप उसका मार्गदर्शक वीडियो बनाइए, उसको अप्रिशिएट कीजिए, निश्चित तौर पर ये सब चीजें होनी चाहिए, लेकिन ये बताना भ्रामक तरीके से कि ये हमारे यहाँ से ही पढ़ा, सब यही बताने लगे, भैया उसकी खुद की मेहनत है, वो अब मैं कई बार मंच से बोल चुका हूं। तो इस पर नकेल कसी जाने लगी और उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण ने नौ संस्थानों पर जुर्माना लगाया, इकतीस संस्थानों पर अलग-अलग कार्रवाई की। ये पूरा देख सकते हैं कि कोचिंग क्षेत्र में भ्रामक विज्ञापनों की रोकथाम और विनियमन के लिए समिति की बैठक आयोजित की जा रही है। पूरा गवर्नमेंट का ऑफिशियल लेटर है, कोचिंग संस्थानों द्वारा सफलता दर, चयन की संख्या आदि के बारे में झूठे दावों के लिए। तो मैं बार-बार कहता हूं, विश्वसनीय लोगों पर विश्वास करें। हम पढ़ा रहे हैं, एप्लीकेशन पर पढ़ा रहे हैं, यूट्यूब पर कभी हमने कोई झूठा दावा नहीं किया। ईमानदारी से हमेशा कहते हैं कि भैया आपकी विद्यार्थी के जितने भी मेरे साथ पढ़ने वाले बहुत सारे विद्यार्थी निश्चित शिक्षक होने के नाते श्रेय देने आते हैं, लेकिन हम हमेशा सदैव ये कहते हैं कि विद्यार्थी की अपनी मेहनत, हम तो हजारों को पढ़ा रहे हैं लेकिन कुछ ही सेलेक्ट होते हैं। क्यों? क्योंकि वो उनकी अपनी मेहनत है, उनके अपने एफर्ट्स हैं, उस हमारी शिक्षा से संतुष्ट ना होकर के खुद उसको बिल्डअप करते हैं, अधिक से अधिक रिवीजन करते हैं, मेहनत करते हैं, इसलिए पूरा क्रेडिट उनको जाता है। आप लोग भी ऐसी जानकारी से बचें और सही का चुनाव सदैव करें। अच्छी चीजें मार्केट में हैं, अच्छे शिक्षक हैं, खुद अपना मूल्यांकन करें। अब जो दौर है डिजिटलाइजेशन का, भ्रामक जानकारियों का, इसमें उपभोक्ता को जागरूक स्वयं होना होगा और यहाँ पर टीचर, शिक्षक या विद्यार्थी ये भी कहीं ना कहीं एक उपभोक्ता और हम कह सकते हैं कि दुकानदार के रूप में जुड़े हुए हैं, जैसा अब शिक्षा का व्यवसायीकरण हो रहा है। लेकिन आप जागरूक रहें, अच्छी स्टडी करें, फोकस स्टडी करें, भ्रामक चीजों में आकर चीजों में ना पड़े। उसी को लेकर गवर्नमेंट भी कह रही है और उसी को लेकर मैं ये वीडियो बना रहा हूं। Thank you so much, good luck.